दोस्तों अगर आपका BPSC, TRE 2.0 या फिर TRE 1 का जो पूरक रिजल्ट है इन दोनों में आपका सेलेक्शन हो गया है और आप इस बात से कन्फ्यूज हैं कि रेंडमाईजेशन और रेंडमाईजेशन क्या है जो की आपकी स्कूल एलाट्मेंट से पहले होने वाली है लेकिन पहले आपका रैसिनलाजेशन मतलब यह है कि सबसे पहले अधिकरियों की कुछ टीम या लोगों कुछs टीम डिफ्रेंट डिफरेंट स्कूल में जाएगी और वहां से ये डेटा प्राप्त करेगी कि किस स्कूल में कितने बचे हैं और उसके अनुपात में सिख्छक कितना है तो अगर इस डेटा को वह हासिल करते हैं तो इसे कहेंगे हम लोग rationalization इस से पता चल पाएगा कि सिख्छक और विद्यार्थ्यों का उनुपात क्या है ताकि उसी अनुसार उसे स्कूल में टीचर्स को यलोट किया जाएगा ताकि सिच्षक और विद्यार्थिक का जो अनुपात है वो ठीक से बना रहे और उसके बाद आती है कोई भेदभाव नहीं होगा दोस्तो तो आप निष्फिक्र रहें और यहां पर बात कर लेते हैं इन दोनों के प्रोसेस की तो I hope आपको समझ में आ होगा कि randomization क्या है और rationalization क्या है इन दोनों के माइद्यम से ही आपको सही स्कूल अलॉट होने वाला है ताकि टीचर्स और स्टुडेंट का रेशियो सही से बन पाए ऐसा इसलिए कि दोस्तों कि पिछली बार टीरी वन में स्कूल का rationalization नहीं हुआ था इसलिए स्टुडेंट और टीचर्स का रेशियो सही से नहीं बन पाया था उसी गलती को वापस न दोहराते हुए यहां पर पहले प्रस्ट को किया जाएगा उसके बाद आपको इसकूल एलॉट किया जाएगा ताकि टीचर्स और रहे हैं तो आई होप आपको यह बात समझ में आ गया होगा थांक्यू मिलते हैं वीडियो में तो तक के लिए टेक केर वाबाई थांक्यू सो मच